एक बार एक लड़का अपने फ्लैट के सातवें मंजिले पर अपने खिड़की को अंदर से साफ कर रहा था और वो अचानक खिड़की से कूद जाता है। बता दें कि वह रस्सी से भी नहीं बंधा था। तो बताइए वो लड़का कैसे बच गया? तो चलिए इसका उत्तर देखते हैं। लड़का खिड़की से बालकनी में कूदता है जिससे वो खिड़की बाहर से भी साफ कर सके। तो भाई लोगों, इस बात पे वीडियो को लाइक कर दें। एक जलते हुए घर के पास दो आदमी खड़े थे। वहां से गुजरते हुए एक व्यक्ति ने उन्हें पीछे घसीट दिया, लेकिन फिर भी उस व्यक्ति को जेल हो गई। बताओ क्यों? तो चलिए इसका उत्तर देखते हैं। वह दो आदमी फायर ब्रिगेड के थे। एक बार संडे को बारिश में एक छोटे से शहर में एक्सीडेंट हो जाता है, जिसमें एक रेड मिनी बस एक लड़की को हिट कर देती है। पुलिस को मिनी बस के तीन मालिक मिले, पहला वरुण, दूसरा तरुण, तीसरी टीना। पुलिस ने वरुण से पूछा कि उस समय तुम क्या कर रहे थे, तो वरुण ने बोला, मैं उस समय दीवार को पेंट कर रहा था और पेंट करना मेरा शौक भी है। उसके बाद पुलिस ने तरुण से पूछा कि उस टाइम तुम क्या कर रहे थे, तो तरुण ने बोला, मैं और मेरा दोस्त उस समय वीडियो गेम खेल रहे थे। और अंत में पुलिस ने टीना से पूछा कि उस समय तुम क्या कर रही थी, तो टीना ने जवाब दिया, मैं उस समय शॉपिंग कर रही थी। पुलिस इन सब तीनों की बात सुनकर पता लगा लेती है कि तीनों में से झूठ कौन बोल रहा है। अगर आप पता लगा पाए हैं तो आप अपना उत्तर हमें कमेंट बॉक्स में ज़रूर कमेंट कीजिए। तो चलिए इसका उत्तर देखते हैं। वरुण झूठ बोल रहा है क्योंकि जब बारिश हो रही थी तो वह कैसे पेंट कर रहा था। तो दोस्तों, इस बात पे चैनल को सब्सक्राइब कर दें। एक प्रसिद्ध रासायनिक वैज्ञानिक की हत्या कर दी गई थी। जासूस मेहुल अपराध स्थल पर पहुंचा। उन्हें बताया गया था कि वैज्ञानिक एक बड़ी परियोजना पर काम कर रहे थे। उनके साथ तीन सहायक भी थीं। घटना स्थल का विश्लेषण करते हुए मेहुल को वैज्ञानिक के हाथ में एक चांदी का चम्मच मिला। मेहुल ने सोचा कि यह वैज्ञानिक खूनी को ढूंढने के लिए सुराग छोड़ गया है। सुराग को देखकर क्या आप पता लगा सकते हैं कि खूनी कौन है?
तो चलिए इसका उत्तर देखते हैं। दोस्तों, इस पहेली का उत्तर अगत्या है क्योंकि चांदी का रसायन प्रतीक एजी होता है और अगत्या के नाम के आगे एजी वर्ड लिखा है। इससे ये पता चलता है कि वैज्ञानिक ने रसायन सुराग छोड़ दिया है। और मेहुल ने तुरंत अगत्या को गिरफ्तार कर लिया। श्री हार्ट मेहुल के कार्यालय पहुंचे और उन्हें सूचित किया कि उन्होंने कल रात एक हत्या देखी। फिर वह उसे सब कुछ बताता है। मैं ऑफिस से घर जा रहा था, काफ़ी अंधेरा था और सड़कें खाली थीं। अचानक मेरी कार रुक गई, शुरू ही नहीं हो रही थी। कार की बैटरी डाउन हो गई थी। तभी मैंने बंदूक की आवाज़ सुनी। मैं वास्तव में डर गया और कार की हेडलाइट चालू कर दी। तभी मैंने किसी बंदूक से एक नकाबपोश आदमी को देखा और किसी को गोली भी मार दी। मैं डर गया और भाग गया। क्या आपको लगता है कि मिस्टर हार्ट सच बोल रहे हैं या झूठ बोल रहे हैं? आप अपना आंसर हमें कमेंट बॉक्स में ज़रूर दीजिएगा। तो चलिए इसका उत्तर देखते हैं। श्री हार्ट ने उल्लेख किया कि उनकी कार की बैटरी नीचे चली गई। फिर वह हेडलाइट कैसे चालू कर सकता है? वह झूठ बोल रहा है। धमाका सिंह अपने कुत्ते के साथ टहल रहे थे। उन्हें बेंच पर रखा एक बटुआ मिला। जब वह बटुआ लेने के लिए आगे बढ़ा तो उसका कुत्ता भाग गया। धमाका सिंह ने अपने कुत्ते का पीछा करना शुरू किया, लेकिन इन तीनों घरों के पास उसे खो दिया। उसने सोचा, उसका कुत्ता निश्चित रूप से इन तीनों घरों में से किसी एक में है।
उन्होंने प्रत्येक घर में जाकर उनसे पूछा।
पहला घर, मेरे पास मेरा सबसे प्यारा पिल्ला है, मैं तुम्हारे कुत्ते को क्यों पकड़ूंगी? दूसरा घर, मुझे कुत्तों से नफरत है, मैं अपने घर में कभी भी कुत्ता नहीं रखती। तीसरा घर, मेरे पास एक प्यारा बिल्ली का बच्चा है, मैं तुम्हारे बड़े से कुत्ते को क्यों पकड़ूंगी? क्या आप अनुमान लगा सकते हैं कि उनमें से कौन झूठ बोल रहा है? आप अपना आंसर हमें कमेंट बॉक्स में ज़रूर कमेंट कीजिए। तो चलिए इसका उत्तर देखते हैं। दोस्तों, इसका सही उत्तर तीसरी महिला है क्योंकि उसको कैसे पता चला कि धमाका सिंह के पास एक बड़ा कुत्ता था, उसने कुत्ते को पकड़ लिया। तो भाई लोगों, इस बात पे वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब कर दे ऐसे ही मस्त मस्त जासूसी और दिमागी पहेलियों के लिए। लियाना जब सड़क पार कर रही थी तो उसे कार ने टक्कर मार दी। ड्राइवर ने इंतजार नहीं किया और तुरंत घटनास्थल से भाग गया।
के लोग लियाना की मदद के लिए आए और उसे अस्पताल ले गए।
लोग कार का नंबर प्लेट नहीं लिख सके, लेकिन कार का पूरी तरह से वर्णन किया।
मेहुल जासूस ने कार की खोज शुरू कर दी।
थोड़ी देर बाद मेहुल को वैसे ही कार मिली। मेहुल ने तीनों मालिकों से पूछताछ की।
पहली कार, मैं अपनी कार धो रहा था, मेरा पैर फ्रैक्चर हो गया है, मैंने एक महीने से अपनी कार नहीं निकाली है।
दूसरी कार, मुझे पिछले हफ्ते सिर में चोट लगी थी, मेरी कार तब से गैरेज में है।
तीसरी कार, मेरा हाथ फ्रैक्चर हो गया है, मैं ड्राइव नहीं कर सकता, मैंने एक महीने से अपनी कार नहीं निकाली है। तो दोस्तों, आपको ये पता लगाना है कि इन तीनों मालिकों में से कौन झूठ बोल रहा है।
तो चलिए इसका उत्तर देखते हैं। दोस्तों, इसका सही उत्तर तीसरा कार का मालिक है, क्योंकि उसके गैरेज के ठीक सामने उसके कार के पहिए का निशान है। मेहुल ने उसे तुरंत गिरफ्तार कर लिया।
एक अदृश्य चोर शहर में घूम रहा था।
हर दिन वह घर को लूटता था और घर से सिर्फ एक ही सामान चुराता था। उसने रेयान के घर से एक फ्रिज चुराया। उसके बाद चोर ने ब्रान के घर से एक ब्राउन टेबल चुराया। उसके बाद चोर ने काजल के घर से एक काली कुर्सी चुराई। उसके बाद चोर ने गिरीश के घर से एक ग्रे माइक्रो ओवन चुराया।
तो दोस्तों, आपको ये बताना है कि चोर प्रिया के घर से कौन सी चीज़ चुराएगा। आप अपना आंसर हमें कमेंट बॉक्स में ज़रूर कमेंट कीजिए।
तो चलिए इसका उत्तर देखते हैं।
दोस्तों, इसका सही उत्तर पिंक मिक्सचर होगा, क्योंकि चोर उन वस्तुओं को चुराता है जिनके मालिक का नाम पहला अक्षर से शुरू होता है, जैसे रेयान से रेड फ्रिज, ब्रान से ब्राउन टेबल, काजल से काली कुर्सी,
गिरीश से ग्रे माइक्रो ओवन और अंत में चोर पिंकी से पिंक मिक्सचर चुराएगा। क्यों दोस्तों, दिमाग घूम गया ना? तो दोस्तों, बस इस जासूसी पहेली को ख़त्म करता हूँ और अगले जासूसी पहेली में जल्द मिलता हूँ। वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब कर दें। तब तक के लिए bye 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 bye.